अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि सब लोग ठीक होंगे और ख़ुश होंगे और मेरी वीडियोस को एंजॉय कर रहे होंगे, क्योंकि मेरी वीडियोस को आप लोग एंजॉय कर रहे हैं वो मुझे पता चल रहा है। माशाल्लाह से मेरे बड़े अच्छे व्यूज़ आते हैं और बहुत अच्छे कमेंट्स भी आते हैं। Thank you so so much. और ऐसे ही मेरी वीडियोस को देखते रहें और मुझे ढेर सारा प्यार देते रहें, ठीक है, ताकि मैं आपके लिए अच्छी अच्छी सी वीडियोस बनाती रहूँ। तो खैर जो भी है, इतनी लंबी बातें नहीं करती, फिर आप लोगों को इशू होता है यार कि इतनी लंबी वीडियोस बना देते हैं, स्किप कर करके आगे आप लोग देखते हैं। ऐसे ना किया करें यार, थोड़ा सा देख लिया करें, एटलीस्ट जितनी वीडियो बनाते हैं उतनी देख लिया करें, आपके काम की वीडियो होती है। और आज की जो वीडियो है वो मैं आपको इसमें एक D I D I Y face pack बनाना बताऊंगी और बहुत अच्छा फेस मास्क है, इसको आप यूज़ करेंगे तो आपको बहुत अच्छे अपनी स्किन पे रिज़ल्ट मिलेंगे। और दूसरी ये बात कि कोई भी जो रेमेडी होती है वो एक दफ़ा में जाके इफ़ेक्ट नहीं करती, जब आप उसको कॉन्टीन्यूसली उसको करते रहते हैं तो फिर आपकी स्किन उसको आ, उसकी यूज़ टू होती है और उसके बाद आपको उसका फ़ायदा मिलता है। एक ही दफ़ा में रिज़ल्ट आता है, कुछ आता है थोड़ा सा, लेकिन अगर आप इसको यूज़ करते रहेंगे तो आपको बेहतर रिज़ल्ट मिलेगा और आपकी स्किन मज़ीद अच्छी हो जाएगी। तो आज वीडियो ना मैं बहुत मुश्किल से बनाई है, एक तो गर्मी बहुत ज़्यादा है और ऊपर से मुझे फ़ैन ऑफ़ करना पड़ता है और दूसरा मुझे हवा ने आज बहुत तंग किया है। बार बार रूम में आ जाती मैंने उसे बहुत दफ़ा बाहर किया और अभी फाइनली वो बाहर गई है तो मैं वीडियो बना रही हूँ आप लोगों के साथ। तो खैर जो हमें चीज़ें चाहिए होंगी वो हैं, अच्छा मैं भूल गई हूँ कि मैंने कहना क्या था, वो जब इतनी टेंशन होना तो फिर बंदा भूल जाता है। आपने इसके लिए जो लेना है वो सबसे पहले है apple cider vinegar. Apple cider vinegar के जो आपको बेनिफिट्स पता है वो बहुत ही ज़्यादा हैं, ये आपके वेट लॉस में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, लेकिन इसके साथ साथ ये आपके स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत अच्छा है आपकी स्किन के लिए। आप इसके अगर फ़ायदे इंटरनेट पे सर्च करेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि हमारी स्किन के लिए Apple cider vinegar कितना अच्छा है। पहले मैंने एक रेमेडी I think share की थी जो पोर्स के लिए थी, इसी से बनाई थी, लेकिन इसके अलावा ये फेस पैक जो मैं आज आपको बताऊंगी ये आपकी acne के लिए बहुत अच्छा है, आपकी डेड स्किन को remove करता है और आपकी जो स्किन है उसको लाइटर टोन में लेके जाएगा। तो चलें आए देखते हैं कि क्या है रेसिपी। सबसे पहले आपने ले लेना है Apple cider vinegar, उसके साथ आपने ले लेनी है aelovera gel. अगर aelovera gel आपके पास फ्रेश है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर मार्केट वाली है तो फिर भी चलेगी यार। मेरे पास मार्केट वाली है, मेरे पास फ्रेश aelovera gel नहीं है, तो मैं भी अब कोशिश करूँगी कि जो भी चीज़ें रेडी किया करूँ वो फ्रेश के साथ किया करूँ। अच्छा दूसरी ये बात कि जब मुझे ना आ, मैं चीज़ें बनाती हूँ, मुझे मॉडल चाहिए होती है उस पर अप्लाई करके दिखाने के लिए, तो मैं सबको कहती हूँ कि यार तुम आ जाओ, तुम आ जाओ, तुम आ जाओ, मुझे ना दिखाने दो। तो सब कहते हैं नहीं हमने फेस नहीं सामने लाना, वैसे जो तुम बनाती हो तो वो हमें दे दो। तो मैं कहती हूँ मैं क्यों फिर दे दूँ, जो फिर मैं बनाती हूँ तो मैं खुद अपने पे, जब मैंने दिखाना ही नहीं तो फिर मैं अपने पे अप्लाई करके ना अपनी चीज़ें अब खुद पे अप्लाई करूँ ताकि मुझे कुछ फ़ायदा हो। तो अगर आप लोगों ने सामने आना है तो मैं आपको वो चीज़ें दे दूँगी, लेकिन ऐसे कोई नहीं मानता। तो खैर चलें, आपको एक Apple cider vinegar चाहिए, फिर aelovera gel चाहिए, और उसके अलावा थर्ड जो आपको चाहिए वो है multani matti. multani matti के तो बहुत सारे फ़ायदे हैं, बता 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 के थक चुकी हूँ। बहुत फ़ायदे हैं आपकी स्किन के लिए। बस ये कि वो बहुत अच्छी है, आप उसको यूज़ करते रहा करें अपनी, चाहे वो ऑयली स्किन हो, ड्राई स्किन हो, कोई भी स्किन हो, multani matti जो है वो आपकी स्किन को ख़राब नहीं करती। इवन कि अगर बच्चों को बहुत ज़्यादा गर्मी लग जाए तो आप multani matti का पेस्ट बनाएं पानी में और सिंपल पूरे बच्चों की बॉडी पे आप उसको लगा के छोड़ दें, वो आपके जिस्म में से आपकी बॉडी।
और साथ में लेना है आपने एक अदद विटामिन ई कैप्सूल।
एक चम्मच ही ज़रूरत है, एक चम्मच आप ले लें aelovera gel, उसके साथ आपने थोड़ी सी multani matti डालनी है। multani matti के साथ आपने फिर बिल्कुल हाफ़ चम्मच, हाफ़ चम्मच आपने लेना है Apple cider vinegar, इससे ज़्यादा नहीं लेना क्योंकि ये थोड़ा सा हार्श होता है, तो हो सकता है आपकी स्किन पे थोड़ी सी इचिंग हो। और कोई भी चीज़ आप ट्राई किया करें, सबसे पहले आप इधर थोड़ी सी लेके तो पैच टेस्ट कर लिया करें, इसलिए कि आपकी स्किन को कोई इसका हार्मफुल ना हो आपकी स्किन के लिए, ठीक है। तो खैर ये तीनों चीज़ें आपने पानी, वो सॉरी, आपने Apple cider vinegar लिया हाफ़ चम्मच और आपने इसे मिक्स कर दिया। जब मिक्स करेंगे तो बिल्कुल जितना आपने Apple cider vinegar लिया उतना ही आपने हाफ़ चम्मच पानी का लेना है। वो आपने मिक्स करके इन तीनों ची-, चारों चीज़ों को मिक्स करके, क्योंकि तीन तो चीज़ें और साथ पानी है, आपने इनको मिक्स करके अच्छी तरह से बिल्कुल पतला सा एक पेस्ट बना लेना है और इस पेस्ट को आपने फेस पे अप्लाई कर देना है। जब ये पेस्ट अच्छी तरह से ड्राई हो जाए तो आपने उसके बाद अपने चेहरे को पानी से धो लेना है। सिंपल पानी से वॉश करना है, कोई स्क्रबिंग कुछ नहीं करना, सिंपल आपने पानी से अपने चेहरे को वॉश करना है। अगर आपकी स्किन पे acne हुई होगी तो बिलीव करें, जब मैंने इसको रात में लगाया और मैं सुबह उठी तो वो जो यहाँ पे पिंपल था ना वो बिल्कुल जल चुका था। तो बहुत अच्छा इसका इफेक्ट आता है। अगर आपकी स्किन पिंपल वाली है या डेड स्किन सेल आप डेड स्किन हो रही है तो आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी। आपको इसको एटलीस्ट वीक में टू टाइम्स तो ज़रूर करें, अगर टू टाइम्स नहीं कर सकते तो आप एक दफ़ा ज़रूर करें। और डायरेक्ट आपने कभी भी Apple cider vinegar अपने फेस पे अप्लाई नहीं करना। और ख़ैर इसको लगाने के बाद जब आप इसको वॉश कर लेंगे तो कोई भी अच्छा सा मॉइस्चराइज़र आपने अपनी स्किन पे अप्लाई करना है, ये तो मस्ट है, ये कहने की ज़रूरत ही नहीं है। आपने जब भी कोई चीज़ अप्लाई करनी है, कोई भी आपने फेशियल करना है, फेस पैक यूज़ करना है, कुछ भी करना है, और उसके बाद आपने अपनी स्किन को अच्छी तरह से मॉइस्चराइज ज़रूर करना है, ठीक है।
जब भी आप इस फेस पैक को लगाएंगे तो बहुत ही अच्छे आपको रिज़ल्ट मिलेंगे, ठीक है। और बस यही था। इंशाल्लाह आपको फेस ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आप इसको ट्राई करना। और जो मेरी वीडियो थी आ, मैंने आपके साथ लास्ट वीक शेयर की थी, वो कोलगेट और एलोवेरा वाली, वो बहुत अच्छे इसके रिज़ल्ट हैं। मुझे इंस्टा पे बहुत सारे लोगों के मैसेजेस आए कि ये बहुत इफ़ेक्टिव है, हमने यूज़ किया। तो जिसने नहीं मेरी वीडियो देखी तो वो जाके देखे और इसको यूज़ करे। सीरियसली वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, मैंने ख़ुद भी यूज़ किया। और मैं जो चीज़ अब करती हूँ ज़ाहिर है वो अपनी अपनी स्किन पे मैं अप्लाई करती हूँ तो मेरी स्किन मुझे फ़र्क साफ फील होता है और इसी बहाने से मैं भी यूज़ कर लेती हूँ। जब आपको बताती हूँ तो साथ में भी यूज़ कर लेती हूँ। तो मेरी वीडियोस को देखते रहें और मुझे ऐसे ही प्यार देते रहें ताकि मैं आपके लिए मज़ीद वीडियोस लेके आती रहूँ। अल्लाह हाफिज़।